Hello friends, my soul purpose my soul mission में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज से चालू हो गए हैं त्योहार और धनतेरस, छोटी दिवाली, बड़ी दिवाली, सभी की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। क्योंकि ये जो त्योहार होते हैं ये खुशियों के त्यौहार होते हैं, उत्साह के त्यौहार होते हैं, आनंद मनाने का त्यौहार होता है। तो सारे अपने पेन्स को एक तरफ रख के हम सब मिलकर ढेर सारा एंजॉय करें, आनंद मनाएं। दोस्तों, पता है आपको कि एक्चुअली धनतेरस की शुरुआत कल रात से हुई है। बारह नवंबर की रात के साढ़े नौ बजे से धनतेरस की शुरुआत हुई। तो आज भी धनतेरस है और आज के दिन ऐसा माना जाता है कि हम चांदी के बर्तन खरीदते हैं, गोल्ड भी खरीद सकते हैं, चांदी भी खरीद सकते हैं। कोशिश करें कि स्टील एल्यूमिनियम के ना खरीदें, ठीक है। और कल मैंने कम्युनिटी की पोस्ट में लिखा भी था कि आप चांदी के बर्तन खरीदिए, चांदी का सामान खरीदिए, और अगर बर्तन खरीदते हैं तो उसमें थोड़ा सा अनाज या कॉइन डालकर घर में लेके आना शुभ मानते हैं, खाली बर्तन लेके नहीं आते हैं। तो ये आज धनतेरस की शुरुआत आज से हुई है, जो शाम तक रहेगी, लगभग फाइव फिफ्टी नाइन तक हमारा धनतेरस का त्यौहार रहेगा और उसके बाद हमारी छोटी दिवाली शुरू हो जाएगी। थोड़ा सा मैं गाइडलाइंस देती हूँ धनतेरस के लिए, क्योंकि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल है और बहुत ही हेल्पफुल। बहुत सी चीज़ें हमें सीखने को भी मिलती हैं और जो हमारे हमारी हेल्थ वेल्थ सबको बढ़ाती हैं। हेल्थ वेल्थ कैसे? दोस्तों, आज के दिन मानते हैं कि हम लोग लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं धनतेरस पे, गणेश जी की पूजा करते हैं, हम कुबेर देवता की पूजा करते हैं, हम धन्वंतरी भगवान की पूजा करते हैं और हम यम का दिया जलाते हैं। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। There is some reason behind it. देखिए, गणेश जी तो विघ्न विनाशक हैं, तो हर पूजा की शुरुआत तो गणेश जी की पूजा के साथ होती ही है, राइट। लक्ष्मी जी तो इस पर हमारे सारे जो मनी अबेंडेंस है, मनी मैनिफेस्टेशंस लक्ष्मी जी ही पूरी करती हैं। धन धन कुबेर देवता भी जो धन के देवता हैं उनको प्रसन्न करना भी ज़रूरी है, क्योंकि कुछ भी कहो मनी के बगैर काम तो चलता नहीं है। Always love money, attract money, ठीक है। और पैसा तो आ गया हमारे पास, लेकिन अगर हमारा स्वास्थ्य ही अच्छा नहीं है तो, इसलिए भगवान धन्वंतरी की भी पूजा की जाती है। माना जाता है कि आज के दिन उनका जन्म दिवस मनाया जाता है, राइट। और ये आयुर्वेद के देवता भी होते हैं और हम उनको प्रसन्न करते हैं कि भाई जो भी हम धन कमा रहे हैं, हम कमाते हैं और और भी ज़्यादा धन कमाएं और हमारा स्वास्थ्य भी अच्छा रहे।
और आज के दिन हम यम का दिया दक्षिण दिशा में जलाते हैं, ठीक है, जिससे कि हम, हमारी आयु लंबी हो, कोई भी अकाल मृत्यु ना हो, ठीक है, और हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तो डेफिनेटली हमारी लाइफ भी लॉन्ग रहेगी। तो इसीलिए कुछ रीज़न है कि आज के दिन हम लोग लक्ष्मी जी, गणेश जी की पूजा करते हैं, धन्वंतरी देवता की पूजा करते हैं और यम का दिया जलाते हैं। तो अगर आप लोग मानते हो तो इस प्रोसेस को आप लोग ज़रूर करिए। थोड़ा सा बताऊंगी, छोटी बड़ी दिवाली पे हम लोग लक्ष्मी जी, गणेश जी, सरस्वती जी की पूजा क्यों करते हैं। देखिए, जैसे कि गणेश जी तो होते ही विघ्न विनाशक हैं, ठीक है, लक्ष्मी जी तो आपको मनी अबेंडेंस देती हैं, सरस्वती जी की पूजा क्यों की जाती है? देखिए दोस्तों, सरस्वती जी जो होती है बुद्धि की देवी, वो हमको सद्बुद्धि देती है। तो आप कोई भी पैसा जो कमा रहे हो, आपको मनी के लिए आसक्ति नहीं रखनी है और आपको उसको बुद्धि के साथ उपयोग करना आना चाहिए, क्योंकि लक्ष्मी कभी-कभी हमारे लिए जितनी हेल्पफुल है उतना ही हमारे लिए डिस्ट्रक्शन भी है जब वो माया बन जाती है, राइट। तो हमें माया का जितना हम लक्ष्मी का हम जितना आदर करेंगे उतना ही वो बढ़ेगी। लेकिन अगर हमने उसका निरादर किया, गलत उपयोग किया, जैसे कि लोग गैम्बलिंग खेलते हैं, वेरी बैड थिंग। कई कई जगह पर लोग दिवाली के दिन जुआ आदि, गैम्बलिंग, पत्ते, ताश, कार्ड जो भी बोलेंगे खेलते हैं। आप अगर उसका, आप एक तरफ लक्ष्मी की पूजा कर रहे हो और एक तरफ उसका अनादर कर रहे हो, राइट। लेकिन हाँ, ताश खेलने के बाद अगर आपने उस जीते हुए पत्तों को, पत्तों से जो पैसा कमाया वो आपने दान कर दिया, तो फिर वो लक्ष्मी का आदर है। तो बिल्कुल आप इस जो लोग शौकीन हैं कार्ड्स खेलने के, ताश खेलने के, दिवाली के दिन बिल्कुल खेलिए, लेकिन जो भी आप कमाएंगे उनको, उस पैसे को दान कर दीजिए, किसी नेक कार्य में खर्च करिए, तब तो वो लक्ष्मी की बरकत होगी। खैर दोस्तों, ये बात तो हो गई हमारे इस त्यौहार की, और इस त्यौहार में जितना हम इंजॉय करेंगे, ठीक है, खुशियाँ महसूस करेंगे, खुश रहने की कोशिश करेंगे, महसूस करेंगे कि वी आर एंजॉइंग, ठीक है, उतना ज़्यादा आप हाई वाइब्रेशन में रहोगे and you will enjoy your festival, right. महसूस करने से ही हर चीज़ की शुरुआत होती है। अब महसूस वर्ड जब मेरे मुंह पे आया तो मुझे एक बात याद आ रही है कि हमारे डीएम लोग इतने नाम क्यों हो जाते हैं, राइट। मेजर प्रॉब्लम तो यही है कि डीएम नम पड़ गए, जिन्होंने शुरू शुरू में आपसे इतना प्यार जताया, इतना प्यार किया, इतनी केयर करी, बबल फेज आया और अब वो नम पड़ गए।
और अब उनकी इस नमनेस को दूर करने के लिए आपको इनर वर्क करना पड़ रहा है। Is this really so? क्या आप इनर वर्क उनकी नमनेस को दूर करने के लिए कर रहे हो? If yes, no, this is not right. आप इनर वर्क अपने लिए कर रहे हो, राइट right? अपनी, अपने एसेंशन के लिए, अपने आप को इवॉल्व करने के लिए। You are not doing inner work for your DM. कि कई लोग का ये सोचना होता है कि मैं इनर वर्क करूंगी, ऐसा मैंने देखा है कि मैडम मैंने इनर वर्क किया, मेरे डीएम का फ़ोन आ गया, मैंने इनर वर्क करना बंद कर दिया, वो भाग गया। ऐसा नहीं होता है दोस्तों। आप इनर वर्क को अगर आप पूजा को प्रसाद के लालच से करोगे तो वो पूजा फलेगी नहीं। आप इनर वर्क करो, अपने लिए करो, अपने आप को इन्वॉल्व करने, इवॉल्व करने के लिए, अपने आप को बेस्ट फॉर्म में लाने के लिए। बट सवाल ये उठता है कि ये डीएम नम पड़ क्यों गए हैं, और अगर पड़ गए हैं इस नमनेस को दूर कैसे करें? क्या होती है नमनेस? नमनेस मतलब ये होता है दोस्तों कि वो कुछ फील ही ना होना, आपकी फीलिंग जैसे ब्लॉक्ड हो जाना, ठीक है। पहले फीलिंग थी, इंटेंसिटी थी, आकर्षण था, ढेर सारी फीलिंग, ढेर सारी फीलिंग, और एकदम से उनके अंदर की फीलिंग ही बंद हो गई, दरवाज़ा जैसे बंद हो गया, फीलिंग ही ब्लॉक हो गई उनके अंदर। उन्हें खुद भी नहीं पता कि उनके साथ हो क्या रहा है, उन्हें खुद भी समझ नहीं आ रहा कि ये हो क्या रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों मुझे कोई फीलिंग नहीं आ रही, ना अच्छी ना बुरी। दोस्तों ये बहुत पेनफुल सिचुएशन होती है डीएम की। अगर आपके अंदर फीलिंग है, चाहे कैसी भी, समझ में आता है कि हाँ या तो अच्छी फीलिंग है या बुरी फीलिंग है, जिसका सॉल्यूशन हम निकाल सकते हैं। बट जब फीलिंग ही ना हो, समझ में ही नहीं आ रहा कि वो सारी फीलिंग्स कहाँ चली गई, that is very painful. आपसे ज़्यादा पेन की सिचुएशन में आपके डिवाइन मैस्कुलिन रहते हैं, इसीलिए because आपको तो पता है कि मैं अभी दर्द में हूँ, तो I know कि मैं इनर वर्क करूंगी, अपनी एनर्जी को रेज करूंगी and I will be the high vibration. पर उनका क्या, उनको तो समझ में नहीं आ रहा कि ये मेरी फीलिंग्स ब्लॉक क्यों हो गई। और जब समझ में नहीं आता तो गुस्सा आता है, एंगर आता है, कंफ्यूजन आता है, कुछ समझ में नहीं आता और वो लोग साइलेंट हो जाते हैं, ठीक है। पर अगर आप इसको देखो कि आप भी तो कहीं ना कहीं नम हो गए हो, कैसे? अभी आप, जैसे कि हमने कहा है कि डिटैचमेंट में जाना है, आपको उनको याद नहीं करना है, ठीक है। बट कभी-कभी जैसे याद आती है तब भी तो हम लोग डरते हैं ना याद करने से, नहीं हम याद नहीं करेंगे, इसलिए नहीं कि मैडम ने मना किया है, इसलिए कि उस याद से डर लगता है।
ठीक है? और हम भी उन पलों को महसूस करना छोड़ देते हैं। डर लगता है उस यादों से। वो याद आएगी, फिर रोना आएगा, फिर दर्द होगा और हम हम भी तो महसूस करना छोड़ देते हैं, राइट? और कहीं ना कहीं हम भी नाम हो जाते हैं। तो डीएम भी नाम होगा ना दोस्तों। हम लोग अक्सर टैरो कार्ड में देखते हैं वो क्या सोच रहे हैं, वो क्या महसूस कर रहे हैं, उनकी अभी क्या करंट एनर्जी है। क्या ये सब देखने से उनकी नमनेस दूर हो जाएगी? क्या ये सब जानने से आपका इनर वर्क पूरा हो जाएगा? क्या ये सब सुन लेने से आपका यूनियन हो जाएगा? नहीं। ना डीएम की करंट एनर्जी, ना वो क्या सोच रहे हैं, वो क्या महसूस कर रहे हैं, ये सब देखने से ज़्यादा आप एक मेडिटेशन कर सकते हो अपने ही अंदर। और वो ये, अपने हार्ट में, हार्ट चक्रा पे अपना हाथ रखो और खुद से बोलो, मैं महसूस कर रही हूँ, मैं अपनी सारी फीलिंग्स को महसूस करती हूँ, कर सकती हूँ, मैं वो हर फीलिंग्स महसूस करती हूँ और मुझे कोई डर नहीं है अपनी फीलिंग्स को महसूस करने में। मैं अपने आप को सेफ फील करती हूँ। इस अपने हार्ट चक्रा पे जब आप उन फीलिंग्स जो नम हो गई हैं उनको बार बार बाहर निकालो, उनकी नमनेस को ख़त्म करो, राइट? मैं महसूस करती हूँ, मैं हर उस फीलिंग को महसूस करती हूँ, मैं अच्छी फीलिंग्स को महसूस करती हूँ, मैं उन अच्छे पल को महसूस करती हूँ। It is live inside me, क्योंकि आपका पर्सन तो आपका ही काउंटर पार्ट है। और जब आप महसूस करोगे दोस्तों, महसूस करना मतलब ये नहीं है कि आप फिर से अटैच हो जाओ उनसे। कुछ पल, कुछ टाइम अपने डिवाइन काउंटर पार्ट से बात करने के लिए दीजिए, and that will really help you in detachment. Give at least ten minutes, उसको उनसे बात करिए, उन्हें एजुकेट करिए, उन्हें बताइए, उन्हें अपने हार्ट चक्रा पे हाथ रख के फीलिंग्स महसूस कराइए, राइट? उससे ये होगा कि वहाँ भी उनको हीलिंग मिलेगी और उसके बाद आप काम पे लग जाइए। ये नहीं कि उसके बाद आप लो हो जाएंगे, आप लोग आप लोग ड्रेन फील करेंगे। नो, हमको डिटैचमेंट में जाना है, हमको ऐसे ऐसे एनर्जी नहीं देना, हमको उनकी डीपी को स्टॉक नहीं करना, हमको हर पल उन उन मोमेंट्स को याद नहीं करना है। बट वन मोमेंट, जैसे हम एक पूजा के लिए दस मिनट निकालते हैं भगवान को याद करने का कि, कि yes we are connected, right. वरना भगवान भी, अगर आप दस दिन पूजा करना छोड़ दीजिए, आपको लगेगा भगवान मेरी कहाँ है मेरी ज़िंदगी से, उनकी आपको उनको वाइब्रेशंस ही नहीं मिलेंगी आपको, हालांकि वो रहते आपके पास ही हैं। सिमिलरली टेन मिनट्स अपने डीएम को दीजिए, बस ten minutes, talk to them. उन अपने हार्ट चक्रा पे हाथ रखिए और उन्हें बोलिए मैं महसूस करती हूँ दैट इंटेंस लव. दोस्तों, मैं डिज़ायर्स की बात नहीं कर रही हूँ, I am again clearing. जहाँ डिज़ायर्स हैं वो वहाँ हाई वाइब्रेशंस हो ही नहीं सकती, because desires is low vibration energy and the and love is the high vibration energy. तो जहाँ डिज़ायर है वहाँ लव नहीं है, जहाँ डिज़ायर है वहाँ हाई वाइब्रेशंस है नहीं। लव कहाँ है? लव आपको अगर जॉय चाहिए, आपको हैप्पीनेस चाहिए, आपको पीस चाहिए, आपको होलनेस फील करनी है, वो आपको तब मिलेगी जब आप लव वाली फीलिंग में होंगे। और वो लव वाली फीलिंग तब मिलेगी जब आप हाई वाइब्रेशन में होंगे। और जब आप हाई वाइब्रेशन में होंगे तभी आप लव सेंड कर सकते हैं। जो आप लोग लव सेंड करने की बात जैसे मैंने चैनल्स में शुरू की थी, मैंने कई चैनल में फिर उन्हीं वर्ड्स को सुना। अच्छा है लव सेंड करना, बट लव कैसे सेंड किया जाता है? लव सेंड करते हैं जब आप हाई वाइब्रेशन में होते हो। जॉय, हैप्पीनेस, होलनेस, पीस, ये सब तभी आप आपके अंदर होगी, तभी तो आप लव सेंड कर पाओगे। और वो कब होगा? जब आप हाई वाइब्रेशंस में होंगे, ठीक है। और हाई वाइब्रेशन एनर्जी में ही आपको रहना है और तभी आप एजुकेट कर पाओगे अपने पर्सन को, राइट। अगर आप अटैचमेंट की एनर्जी में हो, अगर आप लो एनर्जी में हो, तो आप उनको क्या एजुकेट करोगे, ठीक है। और you know you won't believe, जब आप हाई वाइब्रेशन में उनको एजुकेट करते हो, लव सेंड करते हो, पीस सेंड करते हो, फीलिंग्स सेंड करते हो, you know gradually like कोई चीज़ जैसे धीरे धीरे हील होती है, वो हील होते हैं और उनकी नमनेस खत्म हो जाती है। एंड you आप टेस्ट करिए, जब भी आपको याद आ रही हो, आपने हार्ट चक्रा में लव सेंड किया, एकदम से आपका आपको बहुत कामनेस फील होती है, राइट right? उनको भी अच्छा लगता है, उनको महसूस होता है। सी देखिए, वो लॉजिकली, वो डिवाइन मैस्कुलिन है, वो लॉजिकली बिहेव कर रहे हैं, बट हायर सेल्फ में तो वो भी आपको मिस कर रहे हैं ना। हायर सेल्फ में तो उन्हें भी आपकी याद आती है, उन उनके हायर सेल्फ को आपकी ज़रूरत है, तो आपको उनके हायर सेल्फ के सबको हीलिंग देनी है, आपको आपको उनके हायर सेल्फ से कांटेक्ट बना के रखना है, आपको उनके हायर सेल्फ को प्यार देना है, राइट? तो जब आप लोग हायर सेल्फ में यूनाइट हो जाएंगे तो थ्री डी प्लेन में यूनियन होना इजी हो जाएगा। सो, इसी blessings के साथ, ढेर सारे हाई वाइब्रेशंस के साथ मैं आपको दिवाली के बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं देती हूँ और आप लोग भी मुझे दीजिए। God bless you all.